देखो, first question क्या था, find the total, column given, total column कैसे निकालेंगे, क्या-क्या दिया हो है मेरेको, order date, region, rep name, items, units and unit cost, तो total कैसे निकालेंगे, total sales value कैसे निकलेगा, sum total नहीं, units into unit cost, sum total मतलब, sum product क्यों, हाँ वो final answer निकलेगा फिर उस ते, मुझे final answer नहीं चाहिए, मुझे हर एक का चाहिए, I have to fill this column, तुम सही बोल रहे हो, कि, हाँ, हाँ वही, वो जो sum product बोल रहे हो, उसे तो एक answer आएगा, नहीं, drag कैसे करोगे, sum product, हाँ, accumulative आएगा, sum product में अगर ये दोनों select करेंगे, तुम बोल रहे हो, इसको select करो, और इसको select करो, फिर इसको drag करो, राइट, तो जब इसको drag करेंगे, तो क्या होगा बताना, ये जो आ रहे, is this 19 into 50, no, ये क्या है, ये क्या है, हाँ, actually इसलिए, because यहाँ पर हमने cell referencing वैसे किया है, क्योंकि यहाँ पर ये absolute नहीं, अगर absolute होता, तो वो drag वैसे होता, हाँ, वो ठीक है, but then sum, ठीक है फिर, sum product correct है, sum product से भी कर सकते हो, सबसे easy होता है, units into unit cost करके, ठीक है, multiplication sign, हाँ, sum product कर सकते है, very good, कर सकते है, sum product, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, simply, यह जो, अच्छा, तुम लोग को यह पता है, कि यहाँ पर double click करने से वो अपना fill हो जाते है, पूरा column, दिखना, रुको, यहाँ पर, suppose मैंने एक equation type किया, sum product का, अब obviously, इसको drag करेंगे, तो बहुत time waste होता है, तो क्या करेंगे, simply, यहाँ पर लेके जाओ, plus sign आया न, drag handle आया मेरा, इस पर click करो तो वो पूरा fill हो जाते है, और यह तभी होता है, जब मेरा left hand side वाला column पूरा fill होता है, और यह कहां तक जाएगा, जो end वाल है वही तक जाके stop हो जाएगा, so the left column should be filled, तभी वो fill handle है वो drag होगा, double click करने से, हा, double click, करके देखो, ठीक है, sum product कर सकते है, और हम लोग क्या कर सकते थे, units into unit cost, unit into unit cost, ठीक है, simple, क्या बुल जो, product function भी उसकते है, जैसे sum function होते है, वैसे product function होते है, तो product function भी उसकते है, ठीक है, वैसे sum product नहीं उस करोगे, तो better है, why, because sum product का वो नहीं है, आपी use नहीं है, just because उसके वैजर से answer आ जा रहा है, इसका यह मतलब नहीं, this is better option, ठीक है, जा फिर product, सबका आया, answers, next question देखो, next question है, आगे ना सबका पक्का से, next देखो, और जिन्होंने नहीं किया घर जागे, please practice कर नहीं वाला sheet, ठीक है, first वाला, count the number of sales, where sales value is greater than 500, कौन सा function, क्या करना है, count the number of sales, तो यह मेरा क्या है total वाला column, यह मेरा total sales वाला column है, तो ऐसे कौन से sales है, कितने सारे sales है, जो 500 से उपर गए, तो कैसे निकालोगे, count if use करके, बताना सनीहा, बताईगे वाला, बताओ, count if, range, total column का range पूरा, तो यही मेरा criteria range है, और यही मेरा range है, जो count होगा, ठीक है, क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया कैसे mention करते है कुशल, greater than equal to 500 डालेंगे क्या, नहीं क्योंकि सिर्फ greater than बोला है, तो क्या यही लिखा है तुम लोग ने, यही होगा क्या, count if, ठीक है, answers match करो 14 आ रहे है सबका, sure, सबका 14 आ रहे है, next देखे, match हुआ सबका 14, ठीक है, next देखो, create a column with sales value of item pencil, create a column बोला है, with sales value of item pencil, मतलब, यहां पर एक और column बनाने है, जहां पर only sales value of किसका आना चाहिए, pencil का, चीक है, उसके बाद क्या बोले, and then find the total sales, तो basically क्या करना है हम लोग को, एक यहां पर column बनेगा, suppose इस column को name दे देते है, pencil, चीक है, तो यह मेरा column name हो गया pencil, करना क्या है, यह मेरा जो total sales है, यहां से सिफ वही figures extract करना है, जिनका item is pencil, तो कैसे करेंगे, आर्या बताओ, हां if use करेंगे, very good, if, logical test क्या ओना चाहिए, क्या condition है, item should be pencil, तो क्या करेंगे, item वाला column select करेंगे, फिर equal to pencil, value if true में क्या चाहिए, बोलो, total sales value चाहिए, otherwise क्या चाहिए मुझे, blank चाहिए, ठीक है, blank दे सकते हो, dash दे सकते हो, कुछ भी दे सकते हो, ठीक है, करेंगे, करें इसको, यह आ रहे, starting वाला pencil है, तो यहाँ पर आ गया मेरा sales value, simply हम लोग drag कर देंगे, double click करके, कर लो, सब लोग try, आया सबका, यह यह उसके था थाना, सबने function कुछ अलग किसी ने use कियो तो, नहीं, पक्का, अब इसका क्या बोला है, इसका हमें बोला है, total sales value निकालने, तो यहाँ answer 3 का मैंने बनाया नहीं है, हम लोग answer 3 यहाँ पर करते हैं, नहीं, उसमें बोला है ना, and then find the total sales भी बोला है, हाँ, उसके नीचे कर सकते हो, यहाँ नहीं कभी हम लोग यह सीखेंगे, exam में भी फिर mention करना, कि यहाँ पर this is the answer 3, बगल में लिख देना, जैसे यहाँ पर हम फिर निकालेंगे, इस column का total, तो some function use करेंगे, पूरा column select करने के लिए क्या करते है, कौन सा shortcut, Ctrl-Shift-Up, क्या गया मेरा total, match करू, answer 3, match करू, answers 2135.14 आ रहे क्या सबका, आ रहे, आया ना सबका, next करें, next देखो, आगे था सबका 2134, next देखो, find the sum of sales value of pencils, with unit cost, unit sold greater than 500, sum of sales value of pencils, of unit cost, unit sold greater than 50, क्या क्या condition है, क्या निकालने पहले, sum of sales निकालने, क्या condition है, item should be, pencil and unit sold should be greater than 50, तो दो condition है, sum निकालने, क्या यूस करेंगे, sum ifs यूस कर सकते हो, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, sum ifs यूस करते है, sum ifs, पहला क्या है, sum range, किसका sum निकालने है, हां, कैसे बताओ, pencil का निकाल चुके हो, हां, और फिर pencil, कर सकते हैं, दोनो कर सकते हैं, ठीक है, दोनों से answer same आएगा, तो पहले sum ifs ट्राइ करते है, sum ifs, sum range क्या बताओ, pencil लोगे तो तो SUMIFS से भी हो सकते है फिर. 2 condition है, sales value का total sales निकालो, जो भी pencil है item and unit should be greater than 50. तो अगर SUMIFS use कर रहे है, SUMIFS के according, this is my sum range, this is my sum range, total जो हम लोग का sales value था, वो मेरा sum range है. पहला criteria range क्या होगा, item should be pencil. तो item वाला column select किया, उसके बार मेरा item क्या, हम लोग रिखेंगे क्या criteria, कैसे mention करेंगे, quotations में pencil. Criteria range 2 क्या है, second criteria क्या है, unit sold should be greater than 50. तो unit sold वाला column select करेंगे, units वाला column select करेंगे, समझ में आ रहे है क्या करें, comma, criteria क्या है, greater than 50. देख लो, क्या करेंगे, यह मेरा total sales का column था, इसमें से सिफ वही values का sum चाहिए, जिनका item is pencil and जिनका unit sold is greater than 50. तो यह वाला क्या हो गया, मेरा item pencil आ गया and जिनका corresponding units greater than 50, सिफ उनहीं का sum add हो जाएगा. यह होगा, किसने यह वाला क्या था? और तुम लोग सबने यह वाला क्या था? आंसर क्या आया? 1690 आया? अचिक है? सब का आया? यह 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 यहाएगा. सब का ही आया क्या 1690? यह है. सम if से करते हैं. एक और option क्या होगा, सम if कर सकते हैं. यहाँ पर हमने क्या extract किया है? Pencil का values extract किया है. तो यहाँ पर प्लीज धान दे ना, यह वाला जो column है, this is only for pencil. अगर यह वाला हम लोग select करते हैं, तो एक condition ऐसी satisfy हो गया, कि pencil वाला column select हो रहा है. तो मुझे next क्या condition satisfy करना पड़ेगा, units वाला. बस यह difference है. तो अम लोग पहले तो यह range कौन सात है? Criteria range होता है. तो Criteria range करेंगे units वाला. जहां PB units are greater than 50. मेरे formula बार में देखना आ रहे है. Sum range क्या होगा? पूरा value का मतलब? इसी range का greater than 50. तो सब भूरे का सम आ जाएगा. क्योंकि सब भी almost greater than 50 है. तो यह सबज में आ रहे है, क्या हो रहे है? यहां पे हम लोग क्या करेंगे? Pencil वाला range को Sum range select करेंगे, यह वाला नहीं आना चाहिए. Match करो answers देखो. Same क्यों नहीं आया यह? Same ही आएगा, रुको. तो मतलब अगर तुम लोग दूसरा वाला की हो, तो दोनों options एक बार देख लो, दोनो options समझ में आना चाहिए. क्योंकि different तरीके से करोगे तो यह और बेटर होगा. वैसे अगर कोई भी एक है तो answers match होगे. यह वाला समझ में आया, second वाला क्या की है हम लोग? Sum if लिए सिर्फ. Pencil का sales select किये, तो already मेरा एक condition तो satisfied होगया कि pencil है. Second condition is unit should be greater than 50. तो second condition में हम यह वाला specify कर देंगे. चिक है? Sum if से हो जाएगा, Sum if से भी हो जाएगा. सबका आरहा answer? नहीं आरहा है? किसका गलत, क्या गलत था? Criteria range में है. तो तुम्हों दोनों सेम गलती कैसे कर सकते हैं? मतलब वो गलती नहीं है, वो गलत सुना है. गलत जन से एडवाइस लिये, अब उसको पत्ता चल गया कि वो next time तुमसे कभी नहीं पुछेगा, चलो, आया, तो इतना time थोड़ी लगते है change करने में, खाली तुमको backspace press करकी range change करने है, पहले क्या होते है, criteria range होते है, फिर some range होते है, वो sales पे लिया था, सारे ही select हो जाएगा फिर तो, आया क्या? नहीं आया भी लगते है उसका, देख वी बार, हाँ तुमको बोल भी नहीं रहा है, नहीं 1690, सेल रेंज देखू क्या क्या सेलेक किया है, next देखे, चलो next, last question है, find the minimum and maximum sales value, also find the corresponding rep name, मतलब की maximum minimum जो sales है वो निकालो, and किसने maximum sales के उसका मुझे name चाहिए, तो सबसे first तो maximum minimum कैसा निकालेंगे बताओ, बहुत इस दी है, max function, max function क्या select करेंगे, total cost, total sales sorry, total sales select किया मैंने, चीक है, यह आया कि सबका maximum, minimum भी निकाल रेते हैं, match कर लो, minimum maximum match कर लो, यह तो आगयो होगा सबका, corresponding rep name देखो, हम लोग VLOOKUP कर चुके, पर अगर, अच्छा यहां VLOOKUP नहीं होगा, because total sales राइट साइड में, तो और हम लोग को this is my lookup value, and मैंको value के extract करना है, rep name, तो rep name left में है, और जो मैं sales है वो राइट में है, तो VLOOKUP तो नहीं होगा, उसके बदले index match मार्ट जो हम लोग सीखेंगे, इसके बाद अभी वो यहां पर यूज कर सकते हैं, तो वो अभी सीखा नहीं हमने, तो उसके बदले और क्या यूज कर सकते हैं बताओ, कैसे निकाल सकते हो, बहुत सिंपल है, ट्राइ करो if function, एक नया column बिनाना पड़ेगा, सुचो, हाँ दो, माक्समिन दोनों के लिए, तो सबसे पहले देखना है आपर फिर समझना, बहुत सिंपल अब तम लोगो लगेगा, कीतना easy था, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, basically क्या चाहिए, rep name चाहिए, rep name चाहिए, जिनका sales was 1879.06, ठीक है, तो कैसे निकालेंगे हम लोग, if, if total sales value, if total sales value is equal to 18790, हाँ, sales select कर सकते है, sales select कर सकते हो, या फिर type कर सकते हो, 79.06, दोनों चीज़ करेंगे, max के लिए करते है, min के लिए, तो basically क्या, total sales का जहां पे value is 1879.06, तो मुझे value if true में क्या चाहिए, rep name चाहिए, otherwise मुझे blank चाहिए, तो क्या होगा ना, पूरे column में सिर्फ एक जगर rep name आएगा, because एक ही जगर ये वाला total sales value match होगा, clear वा ये चीज, if function, किसी कोई भी doubt है इसमें, doubt है तो पूछ लो, ये वाला जो condition है, सिर्फ एक ही sell के लिए match होगा, total sales के लिए, जहांपे मेरा sales will be 1879, उसके corresponding में क्या आजाएगा मेरा rep name, बाकी सब जगर it will be blank, कोई भी doubt है तो पूछो, easy था ना, कुछ था नहीं है ऐसा कुछ, इसको drag करोगे, simply double click करके, देखना, Jardine, या फिर Jardine, जो उसका नाम है, अब एक बार सब लोग यहां पर ध्यान दो फिर खुद से करना, second last, second last cell में मेरा, इसका rep name आगया, this was the total sales value, which was the maximum value, अब इसको हम लोग extract कैसे करें, तुम लोग बोलो के simply यहां पर type कर देते, rep name, पर examiner को कैसे बता चलेगा, कि तुम लोग ने type क्या, कैसे किया type, कहां से आई answer, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, 2-3 ways होते हैं करने का, एक तरीका क्या कर सकते हो, यहां पर लिख सकते हो तुम लोग maximum of यह पूरा column, यह वाला, यहां तक select करने मुझे, इसको मैच select करना last वाले को, तो क्या होगा न, wait, maximum से नहीं आया answer, तो हम लोग को self-select करना पड़ेगा, तो फिर examiner को पता नहीं चलेगा, कि तुम लोग ने कैसे type के, क्या तुम लोग ने ऐसे एक एक करके देखा है, और फिर type कर दिये सीधा, तो अगर तुम लोग क्या करोगे, एक cell reference देदोगे, यहां पे, तो जब examiner यहां जाएगा, तो उसे क्या दिखेगा, I43, तो उसे समझ में आजएगा, अच्छा, I43 में बलब यहां पे उसने कुछ calculate किया है, तो वो इस cell पे आके check कर सकते है, कि तुम्हा function सही है की नहीं, This is the representation, ऐसा कुछ बड़ा चीज नियह, colorful नहीं बनाया होते है, पर ऐसा जो व है रिप्रेजेंट करने का, यह सब चीज हम लोगो follow करना है, चीक है, try करो similarly minimum के लिए try करो, minimum के लिए भी try करो, same if function लिखेंगे, blank ही आएगा पूरा, बस एक ही cell में answer आएगा, किसी cell में नहीं आ रहे है, तो एक बार लास्ट वाले cell में जाके देखो, यहां पर value क्या आ रहे है, 1879.06 है? Absolute किसको, तुम लोग cell को select कियो, यहां लोग type किया है, वो तो absolute करना पड़ेगा, उसको select करके, वरना drag करोगे तो भी तो drag हो जाएगा, अभी करते है वो चीज, ठीक है, तुम लोग का नहीं आ रहा न, तुम लोग का मैं दिखते हो, यहां पर धियान दो एक बार, minimum के लिए, total sales value is equal to, और यहां पर क्या कर सकते है, यह वाला cell select कर सकते हो, पर जब यह वाला cell select करेंगे तो यह क्या करना पड़ेगा, fix करना पड़ेगा तो इसके लिए मुझे इसे absolute करना पड़ेगा fnf4 से, चीक है, कॉमा, value if true में मुझे चाहिए rep name otherwise blank, अब इसको drag करूँ, यह यह, गिल, सबका, अब simply इसे हम लोग कैसे एक्ट्राक करेंगे, cell select करके, क्योर वा पाचो question, चीक है, बहुत simple था, last वाला थोड़ा tricky था, but then उसका भी function बहुत easy था, चीक है, stop करिए विखाशी,